स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं वन वर्ड सब्सटीट्यूशंस की सीरीज़। ये हमारा पहला पार्ट होगा और ये बहुत सारे पार्ट्स इसका मैं लाने वाला हूँ। तो ये हमारा पहला पार्ट है, तो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है a person who eats human flesh. एक व्यक्ति जो ह्यूमन फ्लेश खाता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं कैनिबल। क्या कहते हैं? कैनिबल। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा दूसरा क्वेश्चन है a person who dislikes women, यानी कि वैसा व्यक्ति जो वोमेन को डिसलाइक करता है उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे मिसोगाइनिस्ट। क्या कहेंगे उसे? मिसोगाइनिस्ट, यानी कि स्त्री जाति से द्वेष करने वाला। A poem that expresses sadness specially for somebody who has died. एक ऐसा गीत अगर कोई मर जाता है, कोई व्यक्ति डेथ कर जाता है, डाइड हो जाता है, मर जाता है, तो उसके बाद जो गीत गाया जाता है उस गीत को क्या कहा जाता है? तो इस गीत को कहते हैं इलेजी। हिंदी में इसको कहते हैं शोक गीत। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट। हमारा चौथा वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है an inscription on a tombstone. ये टॉम स्टोन पे जो इंस्क्रिप्शन यानी जो लिखा जाता है, यानी कब्रिस्तान के ऊपर जो शव दफनाया जाता है उसके ऊपर जो वर्ड लिखा जाता है उसे कहते हैं एपिटैफ। क्या कहते हैं उसे? एपिटैफ। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा पांचवा वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है that you can not avoid, जिसे आप अवॉइड नहीं कर सकते, जिसे आप बच नहीं सकते हैं, उसे क्या कहते हैं? इनेविटेबल। इनेविटेबल का मीनिंग हुआ जिसे रोका ना जा सके, जो बहुत ही ज़रूरी हो। बढ़ते हैं नेक्स्ट वन वर्ड सब्सटीट्यूशन की तरफ। छठा वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है beautiful handwriting that you do with a special pen और ब्रश, यानी कि बहुत ही सुंदर हैंड राइटिंग जिसका यूज़ जो आप स्पेशल पेन और ब्रश का यूज करके करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं कैलीग्राफी। इसको हिंदी में कहेंगे सुलेख या सुंदर लिखावट, उसे क्या कहेंगे? कैलीग्राफी। बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। सातवां वर्ड है the art और प्रोसेस ऑफ ड्राइंग और मेकिंग मैप्स, यानी कि मैप बनाने की जो कला है या मैप बनाने की जो प्रक्रिया होता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं कार्टोग्राफी, यानी कि हिंदी में क्या कहेंगे? मानचित्रकारी। बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। आठवां वर्ड है डिफिकल्ट इम्पॉसिबल टू रीड, यानी कि जो कठिन हो पढ़ने में, यानी कि जो दिखे नहीं, बहुत ही मुश्किल लगे पढ़ने में, उसे क्या कहेंगे? उसे क्या? इलेजिबल। इलेजिबल का मीनिंग होता है अस्पष्ट, जो कि देखने में दिक्कत हो, कष्ट हो, अस्पष्ट जिसे पढ़ा ना जा सके। बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। हमारा नौवां वर्ड है no longer used because something new has been invented, यानी कि कोई ऐसा चीज़ का आविष्कार हो जाना जिसके बाद मान लो कोई जैसे नया मोबाइल, जैसे नया मोबाइल आ जाता है तो पुराना मोबाइल बेकार हो जाता है, उसका लोग यूज करना पसंद नहीं करते हैं, तो उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे ऑब्सोलीट। ऑब्सोलीट यानी कि अप्रचलित, पुराना, यानी कि अब उसका कोई यूज नहीं है क्योंकि नया आ चुका है। बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। A person who collects और स्टडीज स्टाम्प्स, यानी कि वैसे पर्सन जो कि स्टाम्प को कलेक्ट करता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं फिलाटेलिस्ट, यानी कि डाक टिकट को इकट्ठा करने वाला या डाक टिकट का अध्ययन करने वाला, यह भी कहा जा सकता है। तो ये थे आज के हमारे दस most important one word substitutions. मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। बाय। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए।